देखे बाद एक बार फिर से आपका स्पवागत है रांदेव चोगान की जहाँ पर आज गोगुंदा में ये जोनसभा होनी है तो देख सकते हैं कि कितनी तदाद में यहाँ पर तमाम महिलाएं पुरुष इकठा है और जैसा कि लगातार हमारे साथ हमारे समधाता यहाँ पर जुड़े वे थे जो आनकारी दे रहे थे और यहाँ पर एक छोटा मंच भी बनाया गया है रत के उपर ही हिस्से में जहाँ पर सीम राजे जगे जगे जब लोग उनका स्वाखत कर रहे हैं तो यहाँ पर उनसे बाचीत भी कर रही हैं और बता रही हैं कि सरकार ने किस तरह से काम किये हैं क्या विकास की काम किये हैं और आगे भी किस तरह से विकास की काम किये जाएंगे और दूसरी तरफ आपको मंच की तस्वीरे दिखा रहे हैं गोकुंदा में जो सरे से जनसभाई ये होनी है उसकी तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं और दूसरी तरफ ये एक तस्वीर नाथ द्वारा की है जब यहाँ पर मॉडल बस्टेंड की सौगात सीम राजने दी ग्याला करोड की लागत से ये बस्टेंड बिना है तमाम अत्यधुनिक सुविधाई आपर प्रेटन के लिहास से भी कह सकते हैं कि ये जो सौगात यहाँ और ये सौगात आज सीम राजने नाथ द्वारा को दी है सौंदरे करण की बात भी आपर रखी वहीं सौच्टा का आवान भी किया है और रितू पूरा अरावली की पहाड़ियों में बसा हुआ ये पूरा संभाग है और इसमें बिल्कुल कोता ही नहीं होगी कि बहुत नैसरगिक जो खुबसूरती है इस पूरे इलाके की वो पूरे राजस्तान में आपको इतनी कही भी नहीं मिलेगी जो इस पूरे एक हाग में आपको देखने को मिलेगी लेकिन देखिए चुनातियां बहुत हैं इस इलाके में और जितने महिलाइं आपको नजर आ रही हैं हम सलाम करते हैं इन महिलाओं को क्योंकि तमाम कह सकते हैं कि वपरीत परस्तियां वहां पर रहती हैं बिल्कुल अनुकूल नहीं है आज बेशक अगर आज हम बात करते हैं तो महिलाइं जस तरह से बराबरी के लिए बाखा निकल रही हैं घरों से जो लोक तंतर का बड़ा पर्व होता है उसमें भी जादा से जादा हिस्सेदारी इन महिलाओं की होती है वो हमारे लिए बहुत खुशी की बात है लेकिन कर सकते हैं कि इसमें आगे बहतरी के लिए काम किया जाएगा क्योंकि पूरा जो एरिया है अगर हम थोड़ा सा आगे चले जाते हैं डूंगरपूर साइड की तरफ अगर बात करते हैं बिल्कुल पहाड़ी वाला एरिया है वहाँ पर आपको बेसिक जो सुविधाय है उसक कोई बेहद उप्योगी उन लोगों के लिए साबित होने बाला अगर दूर दरास के इलाकों तक अगर वो बस सेवा पुहसती है तो बिल्कुल और इस दुरान हमारे साथ जहां पर जनसभा होनी है वहाँ पर हमारे समाधाता नरेश लगातार हमारे साथ बने हुए है है वो गोगुंदा पहुंचने वाली है और यहां पर जो उप्चारिक रूप से कह सकते हैं कि अकारे क्रम है वो शुरू हो जाएगा हाला कि देखिए बड़ी बात यहां कि तीन घंटे से तीन घंटे का लंबा इंतजार यहां की जनताने और बिल्कुल अनुशासन में रह महाश्वरी है वो पहुंच चुकी है सुमन सर्मा से वो चक्चा कर रही है इसके अलावा जविकाश सर्मा है वो फिलहाल संबोधन कर रहे है और यह कह सकते हैं कि कुछी चड़ों में मुख्य मंत्रे भी आप हुँचेगी और सबसे पहले जो यहां की जो विकाश योजना ह है उसका निरेक्षण करेगी यहां की जो चात्राय है जो मेदावी चात्राय है उनको साइकल भेट करेगी और साइकल भेट करने के बाद में वो फिर मंच्च का आएगी और उसके बाद जन सबाकों है वो संबोधित किया जाएगा तो जो इंतिजार है वो किया जा रहा है म लोग उम्रे हैं मुख्यमंति को देखने के लिए इसी कारण से बेरी हो रही है हलाएंकि जो दूरी है और महस्त साथ किलो मेटर तक है लेकिन इसके बावजूर के कह सकते हैं लोग यहां मुख्यमंति को सुनने के लिए उनको देखने के लिए और आपको अपडेट बता दू कि गोगुंदा कश्वे के अंदर जो है जिक्र भी किया कि बस कुछ मिनट का और फासला और सीम राजे बस यहां पर पहुंच जाएंगी लेकिन यहां पर जो जोनता बैठी है जो लोग दस बज़े से बैठे हैं वो यहां पर सौगातों का बें इंतिजार कर रहे हैं जोगातों का इंतिजार है वो जरूर क्या जाता है जब यह बड़ी जनसवा होती है जो जरूर लोगों को भीद होती है कि उनके लिए कोई बड़ी घोशना हो उनके लोगों के लिए उनकी सहुलियत के लिए सरकार बड़े कड़म है तो यह बड़ी पीदा है जो हमने पहले ही बताई है गोगुंदा के लिए कि यह विधान सबाच्छेत्र है यहां के जनपती दिने लेकिन यहां नगरपालिका नहीं है और यह बड़ी समस्या है कि लोगों ने बताई है वि नरिश देखिये चुकि हम लगातार इस बात का जिकर कर रहे हैं और आप जिस तरह से वहां की समस्याओं को भी सापने बता रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि वहां से सौगात मेरेगी लेकिन अस पूरे आज के दिन की बाद की जाया है तो तीन बड़ी सभाई होनी है मेरी जुआनकारी में जुतना है एक तो गोगुंदा की और एक जाडोल की और एक खैरवाडा की अब चुकि यहां पर इतना वक्त लग चुका है कि तकरीमन दो बजने को आया है और उसके बाद दो जनसभाई और होनी है कितना कितना डूरेशन है और साथी साथ कितने कितनी कि अगर बात करते हैं और यहां पहुंचने में एक जैक कितना टाइम लगेगा अभी और उसके बाद क्योंकि दो जगए और होनी है वहां तक भी पहुंचने में कितना टाइम लगेगा तो इसको पूरे को अगर आप दर्शुकों को बता पाएं तो कि अगर इस बारे में मैं आपको अफ्डेट कर दू कि देखिए नाथ द्वारा से जो गोगुंदा तक की जो यात्रा है वो पूरी तरह से सडक मार्ग से हुई है रत पे सवार होंके जो वह है मुख्यमंत्री आई है लेकिन आगे की जो दो सबाए है उन दोनों सबाए में कोगुंदा से मुख्यमंत्री हेलिकोप्र के माद्य पर जाएगी जो कि दूरी ज्यादा है करीब सकतर से किलोमेटर जो है वो अगला कारे जो सबाइस्तल है जहां पर सबाए होनी है तो वो जो दूरी है अब हेलिकोप्र से तेकी जाएगी इसलिए समय कम लगेगा जो ना कोप्र के माद्य में से मुख्यमंत्री एक जगे से दूरी जगे जाएगी इसलिए यह जो यात्रा का समय कम लगेगा और यह माना जा रहा है कि आगे की जो सबाए है वो तैय समय से थोड़ी से देरी से सुरूप होगी और नरिश एक और चीज़ जो खास तोर पर देख पा महाँ पर रहते हैं और ऐसे में इतने सारी महिलाओं का एक साथ महाँ पर आना शुप संकेत उस इलाके के लिए भी कि किस तरह से जागरूख अब महिलाएं भी हो चुकी है महिलाओं जागरूख है इसमें कोई आथि शोकते नहीं है और यहाँ पर जो महिलाओं की ज़्यादा संक्या है जो कनेक्शन है जो आपस में जो वन टो वन संभात करती है इसकी जो महिला यह काइल है और इसी करन्ह से क्टे सकते है कि जब मुख्यमंती जहां भी जाती है वहां पे महिलाओं की संक्या सभा में ज्यादा से ज्यादा होती है हमने कल कांकरोली की बड़ी सभा में देखा उसमें भी महिलाओं आपने देखा हुआ केसरिया साफा पहले हुए जो मेवारी की पहचान है केसरिया साफा पहले हुए महिला ये बड़ी संक्या भाई थी और आज जब हम बिल्कुल आदिवासी इलाका कहलाता है गोगुंदा जो बिल्कुल पहाडों के बीच में बसा हुआ है यहाँ जब आते हैं तो काफी ये कह सकते हैं कि दुर्गम एक तरसे इस्तान भी कह सकते है हलां कि आप सड़क की सुईदा हो गई है लेकिन बावचुद इसको पहाडों के पीच ये कस्वा बसा हुआ है जिसकी जनसे के महिला मुख्यमंत्री है और इसका अरण से महिलाए ज्यादा संक्या में आई है और देखें दुसी बात यह है कि महिलाओ के लिए कई कि दिए कि प्रभाब हो सकता है कि उसकी जा रहा है वह मुख्यमंत्र किया जा रहा है जांतक सुरक्षा वेवस्था की मैं आपको बता दूँ कि जाग्चोवन सुरक्षा वेश्था की गई है पूरे कसमें के अंदर पुरा वेरीगेटिंग लगा कि जो है वह वो सकी गई है ताकि किसी तरह की अफ्रीय स्थी नहीं हो मुख्य मंत्री का जो कार केड़ है चुकि वाहनों के से जादा है तो वो आसानी से सभाई सतल तक पहुंचे इसके अलावा जो लोग सभा में आये हैं उनके वाहनों की भी पार्किंग की विश्ता और उनके वापिस आने कि जो विवस्ता वो शुचारू रहे इस तरह की पुलिस और प्रशासन ने की है लेकिन फिलहार यह के सकते हैं कि कुछी छड़ों में मुख्य मंत्री है वो सभाई स्थाल पे महुचने वाली है और सभाई स्थाल पे भी इसी का इंतिजार किया रहा है फिलहार में बता हू किया है किस तरह सरकार की जो योजनाओं का सुन पा रहे हैं और वो एक बहुत अच्छी बात हो जाती है कि जो दूर दरास के लोग हैं जो गाव धानी में बसे हुए लोग हैं उन तक इसका लाब किस तरह से पहुंच रहा है चूंकि आप वहां पर मौजूद है और देखि गुंदा का जिक्र किया कि बिलकुल यहां पर यह ट्रॉइबल एरिया है यहां पर पहाड ही पहाड है और अक्सर हम खबरे भी देखते हैं कि सबसे ज़ादा अगर वहां पर कोई दिक्कत आती है वो आती है proper communication में proper जो transportation होता है क्योंकि पहाडों में बसों का roads की जो connectivity है उस नहीं पहुंच पाती है आप का observation क्या है आप चुकि वहां पर जगे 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 जा रहे हैं आप समझ रहे हैं धरातल पर किस तरह से क्या कोई बदली वी तस्वीर वहां पर नज़र आ रही है कि अब घुदे कि आज से करीब साथ साल पहले भी मेर्षव ने नियुकर में था पुरी चेत्व को देखा था लेकिन आज का जो हमने को गुझ दा ने ज़र आरा है सड़क की बात करें गोरवपत की बात करें लोगों की सुविदा की बात करें गोगुंदा में यह कह सकते हैं पहले परिवन की बात करें तो पहले इतनी सुविदा नहीं थी लेकिन अब तस्वीर है वो यहाँ पे कुछ बदली वी नजर आ रही है विकास के कारियां हुए हैं जब मुख्यमंत्री कहीं का दोरा करती है कोई इस तरह की आत्रा होती है तो जनता को फायदा होता है कि उनके इस तरह की जो छोटी-छोटी समस्या है चड़क की समस्या हो वो तुरन दोर हो जाती है क्योंकि जब काफिला गुजरता है तो इस तरह की जो सुविता जनता को बि के पास है आज जब मंच से लोगों से सवाल जबाब हो रहे थे तो जो चीजे उनको बिली है उसके लिए उन्होंने हाथ उठाकर हां की है और जो चीजे नहीं मिली उनके लिए मना करने में बें उन्ने कोई संकुष नहीं किया तो यह जागुट्टा की बात है शिक्षा के कारण जागुता आई है हाला कि आदिवाशी इलाका है काफी धने ये कह सकते हैं कि जंगल पहाड़ी जो इलाका है उसमें ये कस्वा बसा हुआ है लेकिन विकास के बात करें काफी बतलाव आया है सुविदाव के बात करें काफी सुविदाय विक्षित हुई है और उसके बाद अब यह गोर्व यात्रा। और बीच में हमने देखा कि कई बार सरकार जो है वो आपके द्वार, मतलब लोगों की घरों तक भी गई, हर संभाग को लगग लगग कवर किया गया था, वो भी हमने देखा, तो कितना कह सकते हैं, इतना फाइदा होता है कितना ये कह सकते हैं कि इंपैक्ट वहाँ पर पढ़ता है जो कि काम होते हैं जब आप जाओगे वहाँ पर 10 अगर लोग पारे आपकी परिशानी लेकर आ रहे हैं तो उन परिशानियों को भी सौट आउट आप करोगे तो ऐसा कुछ यहां पर भी देखने को मिलड़ा है इस दर्मियान भी जन समबात की बात करें जब इस तरह का संपर के लोगों से उनके पास जाके उनके छित्र में जाके उनके जड़ाता है तो इसका फायदा जरूर जनता को मिलता है क्योंकि देखिए जन समबात काम ने देखा तो मुख्यमंत्री खुद लोगों के बीच में जाके उनके छित्र में जाके उनके बात करती है उनकी जो भी मांगे है उनके विचार करती है और करी घोशना भी मुख्यमंत्री ने इन जिनों की है जो लोगों ने मांगे उसके तीकि पहलों ये है एक तो ये हो कि यहां का आदमी जो एपूड जाए जेपूड जाएके अपनी समश्या बताए और दूसरा खुद सरकार उनके पास खुद मुख्यमंति उनके बीच आ रही है उनकी समश्या पहले है और उनकी जो भी मांगे है जो सरकार ते समय में जो पुरा कर सकते हैं वो पुरा भी कर रही है उनकी जो गोश्टा है हमने देखा अभी जो मुख्यमंत्री के जितने भी जन्चमवाद के कारिकरम हुई है मुख्यरोप से फिला कुछ समय से मुख्यमंत्री ने डुंगरपुर हो बासवाडा हो यह जो वागड का इलाका है इस पे पुरा जोड़ दे रखा और यहीं सबसे ज्यादा यात्रा हुई है तो यहां के लोगों को यहां की जन्ता कुछ का जुरूर फाइदा मेंता है जब इसतरे की यात्राइ हो इस तरह के कारेक्रम होते हैं चाये हैं आब सरकार आपके दुवार कारेक्रम हो primarily लोगों से मिलना लोगों की बात सुनना जब शीदी पहुंचा है इसके बीच में किसी तरह का कोई माध्या नहीं को खुद अपनी बात बताने का वोका होता है तो इससे जरूर जो इन दो फाइदा में पास जब यहां पर जन सभाज होने वाली होगी से अमराजय जब यहां पर पहुंच जाएंगी क्या कुछ अपने संबोधन में कहेंगी यह हम देखेंगे एक बार फ़र से लोटेंगे लेकिन फिलाल यहां पर बत्तों चला है एक चोटे सब्रेंगरा